नमस्कार, सिंपल समाचार में आज फिर से हम एनआरसी आसाम में जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स बना है, पहला ड्राफ्ट निकला है, उसका फाइनल ड्राफ्ट निकला है, उसमें 40 लाख लोग गायब हैं और कहा जा रहा है कि देखिए ये 40 लाख लोग फिर से आवेदन दे सकते हैं, डॉक्यूमेंट दे सकते हैं और उनको इंक्लूड किया जाएगा अगर वो सच में भारत के नागरिक हैं या नहीं। इसमें बहुत ऐसे लोग हैं, जैसे आप जानते हैं कि एक राष्ट्रपति के रिश्तेदार उसमें शामिल हैं, एक आर्मी ऑफिसर इसमें शामिल है, एनडीटीवी के सुनेत्रा चौधरी हैं रिपोर्टर, उनके फैमिली के मेंबर्स शामिल हैं इसमें, जिनको कहा जा रहा है कि आप यहाँ के सिटीजन नहीं हैं। गलती हो सकती है, इसकी सुधार भी होगी, यही कह रही है असम सरकार और एनआरसी जो है, जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स है। लेकिन इस पर एक बड़ा पार्ट ये एक तो है सिर्फ नागरिक कौन है इसको आइडेंटिफाई करना, दूसरा है इस पर जो राजनीति चल रही है और इस राजनीति में कहीं ना कहीं बताया जाता है कि बांग्लादेशी मुसलमान घुसपैठी हैं, हैं असम में घुसपैठिए कौन है ये सवाल उठाया जाता है। और ये आज का नहीं है, इसमें बीजेपी शामिल है, कांग्रेस शामिल है, एजीपी शामिल है, सारे पार्टियाँ शामिल हैं। किसी को आप अलग से नहीं कह सकते कि इन्होंने ये सवाल नहीं उठाया है। ये एक बहुत ही बड़ा जटिल मुद्दा है और बहुत इमोशनल मुद्दा है असम में। असम में घुसपैठिए कौन है, सबसे ज्यादा कहा जाता है कि देखिए ये ग्राफिक हम चेंज करते हैं कि लगभग 20 से 80 लाख, ये बहुत बड़ा एक रेंज है, 20 से 80 लाख कहा जाता है कि असम में बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं और ये घुसपैठिए आए हुए हैं 1971 से लगातार बांग्लादेशी घुसपैठिए आ रहे हैं और ये जैसे और इसी के चलते असम का जो आबादी है उस आबादी का जो कॉम्पोजिशन है वो बदल रहा है, 20 से 80 लाख। आप देखिए एनआरसी का पहला जो और फाइनल ड्राफ्ट जो आया है, ड्राफ्ट है, इसको बदला जाएगा, उसमें 40 लाख लोगों का नाम नहीं है। तो 80 लाख का जो आंकड़ा है कि 80 लाख बांग्लादेशी घुसपैठिए, ग्राफिक्स को चेंज करते हैं, आ, वो तो कम से कम गलत है। 80 लाख तो हो नहीं सकता, सबसे ज्यादा भी हो तो 40 लाख। लेकिन आप भी जानते हैं, आपने अगर मीडिया में न्यूज पढ़ा है कि बहुत ऐसे लोग हैं जिनके जिनके लिए जरूर ये बदलाव आएगा और उनको इंक्लूड किया जाएगा, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो 80 लाख का आंकड़ा तो गलत है। कहा जाता है कि बांग्लादेशी घुसपैठिए बांग्ला बोलने वाले मुसलमान हैं। सबसे ज्यादा कहा जाता है कि ये बांग्ला बोलने वाले मुसलमान हैं, ये असम में आ गए हैं, पश्चिम बंगाल में आए हैं और दोनों जगह से इनको निकाला जाएगा, ये लगातार बताया जाता है। ये घुसपैठिए हैं, ये लोग एक तरीके से अवैध अवैध है, इनको निकालना ज़रूरी है, अवैध प्रवासी। इसके लिए दो दलीलें दिए जाते हैं। सबसे पहले है कि बांग्लादेश असम में बढ़ती हुए मुसलमानों की आबादी और साथ में बांग्ला भाषी यानी कि बांग्ला बोलने वालों की आबादी जिस तरीके से तेज़ी से बढ़ रही है, बाकी जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है उससे ज़्यादा बढ़ रही है, इससे साफ़ पता चलता है कि बांग्लादेशी मुसलमान अंदर आ रहे हैं। नहीं तो कैसे मुसलमानों की आबादी इतनी तेज़ी से बढ़ रही है और बंगाली बोलने वालों की भी आबादी ज़्यादा बढ़ रही है अहमिया बोलने वालों से। 2001 से 2011 दो सेंसस का हम कंपैरिजन लें तो मुस्लिम आबादी 30 प्रतिशत बढ़ी है असम में, और ये शायद भारत में सबसे ज़्यादा बढ़त आप कह सकते हैं मुस्लिम आबादी की। और आप अगर हिंदू आबादी देखें तो वो सिर्फ़ 11 प्रतिशत बढ़ी है इसी टाइम में। तो ये जो डिफरेंस बताया जाता है इसको कहा जाता है ये अननेचुरल, ये हो नहीं सकता, ये तभी हो सकता है अगर 2001 से 2011 के बीच में बांग्लादेशी मुसलमान असम में आए हों। 2001 से 2011 के बीच बांग्ला भाषी जो हैं उनका भी एक वापस चलते हैं एक बार उस ग्राफिक्स पे, वो भी बढ़ा है, तेईस प्रतिशत बढ़ा है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ओवरऑल पॉपुलेशन ग्रोथ जितना हुआ है उससे ज़्यादा बांग्ला भाषियों की और मुसलमानों की आबादी बढ़ी है। इसको अगर कुल हम लाखों में देखें तो क्या हुआ है, 2001 से 2011 के बीच मुस्लिम आबादी 24.4 लाख बढ़ा है। और उसी तरीके से अगर हम बंगाली बोलने वालों की देखें तो 16.8 लाख बांग्ला भाषियों की आबादी बढ़ी है। ये ग्राफिक चेंज करके आपको दिखाते हैं, 16.8 लाख बढ़ी है आबादी बांग्ला भाषियों की। अब दोनों को एक ही स्लाइड पे देख लगाकर देखते हैं कि अगर बांग्लादेश से मुसलमान आए हैं ये 24 लाख, तो वो तो बांग्ला बोलने वाले होंगे, तो बांग्ला भाषी 16.8, तो कम से कम आप सोच देख सकते हैं कि लगभग साढ़े सात लाख मुस्लिम तो ऐसे हैं जो एक्स्ट्रा पॉपुलेशन जो 2001 से 2011 के बीच में पैदा हुए हैं, कम से कम साढ़े सात लाख तो ऐसे हैं जो बांग्ला नहीं बोलते हैं। और ये है टोटल। अच्छा, मैंने क्या किया है, मैंने लिया है कि 2011 में टॉप आठ मुस्लिम, जहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है डिस्ट्रिक्ट असम के सबसे ज्यादा, उसमें से दो मैंने हटा दिया है क्योंकि वो उसका जो जो जिला है उसको तोड़ के अलग-अलग जिले बन गए हैं, तो उसमें जो पॉपुलेशन कंपैरिजन करना बहुत मुश्किल है। तो मैंने ये आठ लिए हैं, टॉप एट आप एक तरीके से कह सकते हैं। नौगांव है, धुबरी है, बारपेटा है, करीमगंज है, कछार है, ग्वालपाड़ा है, मारीगांव है और हाइलाकांडी। अब इन आठों को क्यों लिया है? क्योंकि इसमें हम देखना चाहते हैं कि मुस्लिम पॉपुलेशन कितना है और बंगाली स्पीकिंग पॉपुलेशन कितना है, बांग्ला भाषी कितने हैं। ये देखिए, नौगांव मुस्लिम पॉपुलेशन पचपन प्रतिशत, मुस्लिम बहुल जिला है, लेकिन बांग्ला भाषी उनतीस प्रतिशत। इसका मतलब आप देखिए कि अगर सारे जो बांग्ला भाषी वो सारे मुस्लिम होते तो भी आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट उतने ही मुस्लिम हैं इस नौगांव में जो बांग्ला नहीं बोलते हैं। अब देख चलते हैं अगले डिस्ट्रिक्ट पर। अगले डिस्ट्रिक्ट है धुबड़ी। मुस्लिम पॉपुलेशन 80 प्रतिशत ऑलमोस्ट, लेकिन बांग्ला भाषी सिर्फ़ 30 प्रतिशत। तो क्या ये सारे बांग्लादेशी हैं? ये सवाल आप पूछ सकते हैं, वहाँ पे लोग पूछ रहे हैं ज़रूर। बारपेटा, मुस्लिम पॉपुलेशन 70 प्रतिशत, बांग्ला भाषी बासठ प्रतिशत। आप बोल सकते हैं यहाँ पे तो सबके सब बांग्लादेश से आए हैं। आप देखिए ऑलमोस्ट सेम है। चलिए एक और लेते हैं हम, यह है करीमगंज। यहाँ पर मुस्लिम बहुल है और छप्पन प्रतिशत लोग मुस्लिम हैं यहाँ पर, लेकिन बांग्ला भाषी कितने हैं? सत्तासी प्रतिशत बांग्ला भाषी है। इसका मतलब बहुत एक बड़ा तबका, अगर सारे बांग्ला भाषी मुस्लिम हो तो भी बांग्ला बोलने वाले हिंदू बहुत सारे हैं। वो कहाँ से आए हैं, ये सवाल पूछना पड़ेगा। कछार, यहाँ पर देखिए मुस्लिम 38 प्रतिशत, बांग्ला भाषी जिन्होंने अपने आप कहा है कि मैं बांग, हम बांग्ला बोलते हैं, बांग्ला भाषी 75 प्रतिशत। आप देख सकते हैं ये कितना बड़ा डिफरेंस है। उसी तरीके से ग्वालपारा, यहाँ पर मुस्लिम 57 प्रतिशत, लेकिन बांग्ला भाषी 30 प्रतिशत। अगर सारे बांग्ला भाषा बोलने वाले बांग्लादेश के हैं तो ये दो नंबर जो है वो साथ साथ होने चाहिए। दो और हमारे पास डेटा है, मरीगांव, यहाँ पे भी आप फर्क देख सकते हैं, कम से कम 30 प्रतिशत का फर्क है यहाँ पे भी मुस्लिम पॉपुलेशन और बांग्ला भाषियों का। और आखिर में हमारे हमारा जो आखिरी है वो है हाइलाकांडी, यहाँ पर भी 60 प्रतिशत मुस्लिम लेकिन 85 प्रतिशत बांग्ला भाषी। तो आप देखिए ये जो गैप आप देख रहे हैं, इससे साफ पता चल रहा है कि अगर बांग्ला बोलने वाले सारे घुसपैठी हैं तो सारे मुस्लिम नहीं हैं, और इसी पे सारी राजनीति चलेगी। और पिछले कल मैंने एक आपके लिए शो किया था एनआरसी पे, उसमें मैंने दिखाया था कि बांग्ला बोलने वाले मुस्लिम अभी नहीं आए हैं, बहुत सारे एटीन फिफ्टीज से आए हैं, एटीन नाइन्टीज से आए हैं। अंग्रेजों ने उनको बसाया था, उनसे उनको किसानों का दर्जा दिया था, और कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच इस पे 1930s और 1950s के बीच बहुत झगड़ा होता था। तो ये 1971 की बात नहीं है, ये बहुत पहले से है। बांग्ला बोलने वाले मुसलमान और खुद बांग्ला बोलने वाले हिंदू असम में बहुत हैं, लेकिन इसमें राजनीति हो रही है। मेरे साथ इधर हृदय जोशी हैं जो कवर कर रहे हैं इसको। हृदय, अब बात जो बन गई है ये ये लगातार हो गई है बात के कौन आ, आ, कौन बोलेगा कि ये जो बांग्लादेशी हैं या घुसपैठिए हैं या ये जो 40 लाख हैं ये कौन है और इनके साथ क्या करना चाहिए? इसमें क्या राजनीति इस वक्त हो रही है?
जी देखिए, जैसा आपने शुरुआत में ही बहुत सही तरीके से साफ कर दिया कि इसके लिए कोई एक पार्टी जिम्मेदार नहीं है और ये मामला बहुत लंबे समय से चल रहा है अनिंद्यो, और इसको लेकर जो पॉलिटिक्स अभी गर्मा रही है उसमें बड़ी ही एक कह सकते हैं इंटरेस्टिंग पोजीशन है। वो ये कि ममता बनर्जी जिस तरह से अटैक कर रही हैं, हम लगातार देख रहे हैं कि ममता बनर्जी जो है वो हमला कर रही हैं इस वक्त सेंटर पर, और उससे क्या हो रहा है कि उन्होंने आज दो सवाल उठाए हैं जब उनकी यात्रा का दूसरा दिन है दिल्ली विजिट का उनका, वो एक तो बंगाली अस्मिता का सवाल उठा रही है, वो कह रही है कि बंगाली इसको ड्राइव आउट करने की कोशिश की जा रही है, और दूसरी बात वो ये माइनॉरिटी पोलराइजेशन करने की कोशिश कर रही है। आपको मालूम है कि बंगाल में 26 फीसद जो है वो मुस्लिम्स हैं और वो वोट जो है इस वक्त लेफ्ट की क्रेडिबिलिटी जिस तरह से कमजोर हुई है और कांग्रेस मार्जिनलाइज हुआ है शुरुआत से ही लगातार, तो वो ममता बनर्जी के पीछे खड़ा होने को तैयार है। तो वो ये जो पॉलिटिक्स कर रही है ये ममता बनर्जी, इससे किसी हद तक कांग्रेस अनकंफर्टेबल भी होगी। कल जब हम पार्लियामेंट में बात कर रहे थे अलग अलग नेताओं से, तो कोई नेता ये नहीं कह रहा था कि ये मुस्लिमों के खिलाफ है। हर नेता ये कहने की कोशिश कर रहा था, बार बार इसको अंडरलाइन कर रहा था, कांग्रेस ने भी किया कि नहीं उसमें हिंदू भी बाहर निकाले गए हैं, दूसरी जाति के लोग भी, क्योंकि कोई नहीं चाहता कि एक पोलराइजेशन हो जिसमें बीजेपी और ममता बनर्जी को तो फायदा होगा, लेकिन पूरे देश की पॉलिटिक्स में उसका रिफ्लेक्शन दिखाई देगा आने वाले चुनाव में, और कांग्रेस इससे काफी अनकंफर्टेबल भी होगी। कल कांग्रेस बार बार ये कह रही थी कि हमने तारबाड़ किया है, हमने फेंसिंग की है, 90% फेंसिंग हमने की, हमने घुसपैठियों को आने से रोका है और हम इसके खिलाफ नहीं है।
और पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई बार बार मीडिया को बोल रहे हैं कि ये मेरा ब्रेन चाइल्ड है, मैंने ये किया है, एनआरसी मैंने किया था, ये किसी और ने नहीं किया। जैसे कि हम कल दिखा रहे थे कि असम अकॉर्ड जो हुआ था प्रफुल्ल मोहंता और राजीव गांधी के बीच 1986 में, 1986 में, ये पूरा 79 से 85 जो स्टूडेंट मूवमेंट चला था, एंटी फॉरेनर मूवमेंट चला था, उसके बाद जो असम अकॉर्ड हुआ था उसमें लगभग तय था कि एक सिटीजन का रजिस्टर बनाना पड़ेगा, नहीं तो आप बता नहीं सकते। तीन तरीके के नागरिक तय किए जा रहे थे जो 1966 फर्स्ट जनवरी 1966 से पहले आए, उसके बीच 1966 से 24 मार्च 1971 तक जो लोग थे, इन लोगों को कहा जा रहा था कि ये 10 साल में इनको नागरिकता मिलेगी। 1966 से पहले जो आए थे उनको नागरिक माना जा रहा था, और इकहत्तर के बाद जो भी हो, हिंदू मुस्लिम जो भी हो बांग्लादेश से आए, उसको घुसपैठी अवैध प्रवासी माना जा रहा था और उनको कहा जा रहा था इनको वापस भेजा जाएगा। और इस पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे क्योंकि इसमें एक बहुत जटिल राजनीति जुड़ी हुई है जिसमें ममता बनर्जी फंसे हुए हैं, बीजेपी फंसी हुई है और बाकी पार्टियां कांग्रेस इससे दूर रहना रहने की कोशिश करिए। छोटे से ब्रेक के बाद विदेश के साथ जुड़ेंगे।
हृदय जोशी हमारे साथ हैं पार्लियामेंट में, जो एक तरीके से घमासान चल रहा है उसको कवर कर रहे हैं और वो बता रहे थे हमें कि किस तरीके से ये ममता बनर्जी के लिए दुविधा है, कांग्रेस के लिए जो जनेऊधारी पार्टी बनना चाहती है उसके लिए दुविधा है और बीजेपी के लिए एक अजीब सी दुविधा है इसमें हृदय, क्योंकि बीजेपी जानती है कि असम, पश्चिम बंगाल ये दो बड़े स्टेट हैं जहां पर उनको सीट बढ़ाना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो भी लॉस उनका नॉर्थ में होगा या वेस्ट में होगा उसको दो हज़ार उन्नीस में वेस्ट बंगाल और असम से पूरा करके लाना पड़ेगा, वेस्ट बंगाल, असम, उड़ीसा। और ये जो मामला है घुसपैठी, बांग्लादेश से आए आने वाले घुसपैठी, ये असम और वेस्ट बंगाल दोनों में एक बहुत ही इमोशनल मामला है।
जी बिल्कुल, और जैसा आपने बात कही कि बीजेपी की पहली तो स्थिति यह है कि बीजेपी ने 105 सीटें जो हैं वो यूपी और राजस्थान से जीती, और इन दोनों राज्यों में अगर ये मान लिया जाए सपा बसपा का गठबंधन हो रहा है तो बीजेपी के लिए बहुत बड़ा लॉस अपेरेंटली अभी दिखाई देता है।
हम्म हम्म हम्म
तो इसके लिए वो जरूर नॉर्थ ईस्ट की ओर देख रहे होंगे और वो इस पॉलिटिक्स को इंटेंस करना चाहते हैं।
105 सीट वहां पर है, उसमें से है उनमें से उनमें से हाँ उनमें से बहुत सारी सीट बीजेपी जीत कर आई, लगभग आप कह सकते हैं 98 सीट बीजेपी जीत।
105 सीट, मैं कह रहा हूं 80 प्लस 25 राजस्थान और यूपी है, 98 सीट, सात सीटें केवल सोचिए आप, क्यों 25 की 25 राजस्थान जीता।
हाँ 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 हम्म हाँ
लेकिन हम अगर वेस्ट बंगाल और असम की अभी बात करें तो जो लोग घुसपैठी आ रहे हैं उनमें से ऐसा नहीं कि सारे के सारे मुस्लिम हैं।
हम्म हम्म
हम देखें 1978 के बंटवारे के बाद जब ईस्ट और वेस्ट बंगाल,
हम्म जिसके चलते सर्बानंद सोनोवाल या अमित शाह सबने असम के इलेक्शन से पहले कहा था कि जो हिंदू हैं उनको हम सिटीजनशिप देंगे, लेकिन ये असम में एक प्रॉब्लम है कि हम यहाँ कहते हैं बंगाली, चाहे वो मुस्लिम हो हिंदू हो, जो इकहत्तर के बाद आए हैं उनको जाना है।
जी बिल्कुल, तो इस वक्त क्या दिक्कत है बीजेपी के सामने कि जो लोग ईस्ट बंगाल से यानी बांग्लादेश से आए हिंदू अगर हैं और बांग्ला बोलते हैं तो उनका क्या करेंगे, और अगर मुस्लिम्स को हटाने की बात है जिसके आधार पर एक राजनीति तय होती है तो क्या वो इन दोनों चीजों को मैच कर सकते हैं?
हम्म हम्म हाँ हाँ हम्म तो एक तरीके से आप देखिए कि असम में आप अगर कहेंगे कि बंगाली भी जाए वापस, चाहे बंगाली जाए वापस, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम, तो उसका इंपैक्ट वेस्ट बंगाल में ना पड़ेगा।
एक हाँ वेस्ट बंगाल में पड़ता है, और अगर कहते हैं कि रहें तो उसमें असमी जो अपनी जो पहचान है उनके लिए दिक्कत खड़ी होती है।
असम
तो ये बीजेपी के लिए भी एक एक डायलिमा है, दुविधा की स्थिति है कि
तो तो ये मामला जो है, लोगों को ये भी बता दूं कि ये सुप्रीम कोर्ट के करवाया, ये ना बीजेपी ने करवाया ना कांग्रेस ने करवाया।
और
सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एनआरसी आपको तय करना पड़ेगा और जल्द से जल्द, और ये जो बन रहा है वो भी सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में हो रहा है।
और अब कोर्ट ने कल जो एक बात कही थी कि इसमें प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म हाँ
आप ये नहीं कि आपने जो रजिस्टर जो दे दिया हमें, ड्राफ्ट दे दिया उसके आधार पर हम उसे फाइनल नहीं, प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म
और तरुण गोगोई का, माफ कीजिए, तरुण गोगोई के जो बेटे हैं गौरव गोगोई, उनका बयान कल इसमें जो बीजेपी का डायलेमा है वो भी उसमें भी रिफ्लेक्ट होता है।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि अगर हम तो कह रहे हैं कि इसको मान लीजिए एनआरसी जो भी आया है, लेकिन क्यों बीजेपी ऐसा कह रही है कि हम एनआरसी में एक मौका क्यों दे रही है सरकार दोबारा करने का, मौका ना दे।
हम्म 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 हम्म
मौका जब उनसे पूछा जा रहा था तो वो यही कह रहे हैं कि इसमें जरूर कुछ लोग ऐसे हैं जो गलती हो गई है जिनको बीजेपी भी मौका देना चाहती है।
हम्म हम्म
तो ये बड़ी एक कॉम्प्लेक्स और लेयर्ड स्थिति है।
मतलब सबके लिए ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीज है, बहुत ही एक पॉलिटिक्स इसकी जो राजनीति है बहुत ही जटिल है, ये मामला भी जटिल है, उतना आसान नहीं है।
हाँ। और हाँ और वो अभी जी।
जैसे बहुत लोग कहते हैं कि अरे बांग्लादेशी जाएँगे कहाँ, लेकिन उसमें आपको ये भी सोचना करेगा कि असम के लोग कहेंगे आप अपने घर में रख लीजिए। तो ये पूरा जो मामला है, ये जो पूरा मामला है बहुत जटिल है, इसका कोई आसान समाधान नहीं है।
ये कह रहे हैं ऑलरेडी कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं।
आज का सिंपल समाचार यही तक।